सो, आज के video पर हम जानने वाले हैं किसी भी नॉर्मल सी वीडियो के ऊपर ट्रेंडिंग रे इफेक्ट कैसे हम अप्लाई कर सकते हैं, वो भी जस्ट एक क्लिक में। और इस तरीके का इफेक्ट अप्लाई कर देने से आपका वीडियो और भी ज़्यादा प्रोफेशनल लगने लगेगा। तो बिना टाइम वेस्ट के एडिटिंग को स्टार्ट कर लेते हैं। सो, एडिटिंग हम करने वाले हैं node video editor में। आप ऐप का नाम फिर से सुन सकते हो, node video editor, ठीक है। तो इसे ओपन कर लेना है एंड उसके बाद न्यू के ऊपर क्लिक करना है। अब बोलोगे भाई ये node video editor हम लाए कहाँ से, तो भाई जहाँ से सभी ऐप्स को लाते हो वहाँ से लाना, आप मेरा इशारा समझ सकते हो, ठीक है। तो इसे ओपन करके जस्ट न्यू के ऊपर क्लिक कर देंगे एंड उसके बाद रेड वाला जो प्लस बटन है इसके ऊपर क्लिक करना होगा हमें। देन मीडिया के ऊपर क्लिक करना है, उसके बाद वीडियो के ऊपर क्लिक करना है एंड उसके बाद अपनी वीडियो को सेलेक्ट करना होगा। तो आप सिंपली से यहाँ थर्ड लाइन के ऊपर क्लिक करना, मीन्स थ्री लाइन के ऊपर, देन वीडियो के ऊपर क्लिक करना, ठीक है। तो आपके डिवाइस में जहाँ जहाँ वीडियोज होंगे वो सारे फोल्डर खुल जाएंगे। तो उस फोल्डर में क्लिक करके अपनी वीडियो को आपको सेलेक्ट करना है एंड वीडियो ऐड हो जाएगा। देन उसके बाद आप देख सकते हो ये थोड़ा सा नॉर्मल सी वीडियो है, ठीक है। नॉर्मल वीडियो, इसमें ज़्यादा रेज इफेक्ट ये सब नहीं है। तो उसे अप्लाई करने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे ये जो वाइट प्लस है ना इसके ऊपर क्लिक करेंगे, एस एस स्टोर में जाएंगे एंड यहाँ से रे इफेक्ट को सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। तो इसे सेलेक्ट करने के बाद आपको सिंपली सा इसका सबसे पहले कलर के ऊपर जाके येलो सेलेक्ट कर लो, ठीक है। तो येलो सेलेक्ट करने के लिए ये जो बड़ा वाला सर्कल है ना इसे आपको येलो कलर के पास लेके जाना होगा एंड ये वाला जो सर्कल है इसे आपको इस साइड लेके आना है, ठीक है। तो आप देख पाओगे कुछ इस तरीके का येलो कलर यहाँ पे आ जाएगा। देन उसके बाद आप ये जो प्लस का बटन है ना इसे आप अपने सन के पास लेके चले जाओ, ठीक है। तो सन के पास ले जाएंगे, कुछ इस तरीके से इफेक्ट क्रिएट हो जाएगा। रे इफेक्ट तो ऐड हो गया है बट ये देखने में अच्छा नहीं लग रहा है। तो सबसे पहले आप यहाँ पे बेस के पास आ जाओ, ठीक है। इस बेस ऑन पे जाओ एंड सेचुरेशन सेलेक्ट कर लो, ओके। देन उसके बाद आपको यहाँ पे जो ब्राइटनेस है उसे आप थोड़ा कम कर सकते हो, तो यहाँ पे कम करेंगे एंड उसके बाद अमाउंट को भी हम यहाँ से थोड़ा कम कर देंगे, ठीक है। एंड इस थ्रेशोल्ड को आपको थोड़ा सा इंक्रीज़ करना है और ये थोड़ा सा येलो येलो नहीं है, इस येलो कलर में थोड़ा सा इस टाइप का अगर कलर आ जाए ना तो ज़्यादा बेटर लगेगा, ठीक है। ये वाला कलर की बात मैं कर रहा हूँ, ओके। देन उसके बाद हम इसे डन करते हैं तो आप देख सकते हो ये रे इफेक्ट अप्लाई हो गया है। तो इस तरीके से करके आप यहाँ रे इफेक्ट अप्लाई कर सकते हो। ये हमारे बिफोर एंड ये आफ्टर। अगर इसमें ज़्यादा लगे कि यार ये तो इफेक्ट कुछ ज़्यादा ही अप्लाई हो गया है तो आप यहाँ से सभी चीज़ को कंट्रोल कर सकते हो। अमाउंट को आप यहाँ से कम कर देना, ठीक है, तो इफेक्ट कम हो जाएगा। उसी तरीके से आप यहाँ से थ्रेशोल्ड को इंक्रीज करोगे तो भी अमाउंट कम होगा। तो इतना मैं ये देख सकते हो ज़्यादा परफेक्ट लग रहा है। तो इस तरीके से हम एडजस्ट कर लेंगे, ठीक है। जैसा आपको रिक्वायर्ड होगा रे इफेक्ट का उस तरीके से एडजस्ट कर लेना। देन उसके बाद आपको क्लोज कर देना है एंड मैं आपको बिफोर एंड आफ्टर दिखाता हूँ। ये था हमारा बिफोर और ये हमारा है आफ्टर। ओके, तो रे इफेक्ट अप्लाई होगी। अब इसे हमें डिवाइस में सेव करना है। सो इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। देन उसके बाद आपको रेजुलेशन के ऊपर क्लिक करके जस्ट इसे थाउजेंड एटी में सेलेक्ट कर लेना है सो डेट क्वालिटी लूज ना हो। एंड उसके बाद इसे ग्रीन के ऊपर क्लिक करना है एंड आपका वीडियो बन के एक्सपोर्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से एक क्लिक में एक ही क्लिक तो किया, एक ही इफेक्ट तो हमने अप्लाई किया है एंड रे इफेक्ट अप्लाई हो गया हमारे वीडियो के ऊपर। तो इस तरीके से आप अपनी वीडियोस के ऊपर रे इफेक्ट अप्लाई कर सकते हो। आई होप आपको ये ट्यूटोरियल समझ आ चुका है और वीडियो भी पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दो। मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।